कैटरीना कैफ और विकी कौशल का सबसे बड़ा झूठ पकड़ा गया है। कैटरीना और विकी ने जो आरोप आदित्य राजपूत नाम के लड़के पे लगाया है, अब उसी जाल में खुद फंस गए हैं। विकी ने पुलिस में शिकायत की थी कि आदित्य राजपूत नाम का लड़का, जिसे कि मनविंदर सिंह के नाम से जाना जाता है, वो कैटरीना कैफ और विकी कौशल को जान से मारने की धमकी दे रहा है। लेकिन उनका ये कहना बिल्कुल ही गलत था। वो कैटरीना की कार का पीछा भी करता है, ऐसा विकी कौशल का कहना था। लेकिन अब आरोपी मनविंदर सिंह के वकील सामने आए हैं और उन्होंने ये बात कहा है कि विकी के लगाए हुए सारे आरोप झूठे हैं। मनविंदर के वकील ने कहा है कि मनविंदर और कैटरीना कैफ और विक्की कौशल का रिलेशन तीन सालों से चल रहा है। आरोपी मनविंदर सिंह कैटरीना कैफ की बहन से भी अच्छी खासी बातचीत करता है। उसका रिश्ता इनके फैमिली वालों से बहुत पुराना है। आरोपी मनविंदर सिंह कहते हैं कि कैटरीना कैफ उनकी पत्नी है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है, ये तो समय के हिसाब से पता चल ही जाएगा। कैटरीना और विकी ने मनविंदर के सारे कमेंट्स भी डिलीट कर दिए थे, ऐसा उनके वकील का कहना है। या तो ये बात सच भी हो सकता है या तो ये झूठ भी हो सकता है। अब हमें सच का पता चलने का इंतज़ार करना होगा। इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। आप इस खबर पर अपनी राय हमारे साथ comment में शेयर ज़रूर कीजिए और इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।